नमस्कार दोस्तों, notify चैनल पर आपका स्वागत है। फर्स्ट अपडेट की बात करें तो आपको बता दूं कि बहुत जल्द Bigboss 17 शुरू होने वाला है और bigboss को पता लग गया है कि किन सेलिब्रिटी को लेने पर एंगेजमेंट बढ़ती है, उस वजह से वह Bigboss 17 में इस बार भी यूट्यूबर्स को लेने वाले हैं। तो अब ज्यादा चांसेस है कि इस बार uk07rider यानी बाबू भैया Bigboss 17 में आ सकते हैं और उन्होंने इस बात का हिंट अपने पिछले ब्लॉग में भी दिया है।
यार हम लोग फाइनली पहुंच चुके थे अपने रूम में एंड मैं आप लोगों को बता देता हूँ एक बहुत बहुत बड़ा मास्टर प्लान चेंज हो चुका है। अभी तक हम लोग बॉम्बे में थे बहुत सारी चीज़ों के लिए, लेकिन अभी कॉल आया मेरे को ना वापस घर जाना पड़ेगा गाइस कुछ काम से। वो क्या काम है गाइस वो मैं अभी आपको फिलहाल के लिए नहीं बता पाऊंगा, बट गाइस मुझे इमरजेंसी में वापस अकेले घर जाना पड़ रहा है। हर्ष, आर्यन और भव्या यहीं पर रह रहे हैं, कुछ काम चल रहा है पीछे जो कि मैं निपटाना बहुत ज़रूरी है। आने वाले कुछ व्लॉग्स में आप लोगों को बता दूंगा कि चल क्या रहा है। बस गाइस अभी काम का वर्कलोड थोड़ा सा ज़्यादा है तो टीम को मैं यहीं पर छोड़ करके जा रहा हूँ।
वहीं कल इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का वर्ल्ड कप फर्स्ट मैच था, जिसमें इंडिया की जर्सी पहने एक अनजाना खिलाड़ी शुरू मैच में घुस गया। अब वह खिलाड़ी नहीं बल्कि JARVO 69 है, जो अक्सर ऐसे शुरू मैच में घुस जाता है। अब जो इस आदमी को नहीं जानते उनको बता दूं कि यह एक इंग्लैंड में रहने वाला youtuber है जो प्रैंक शूट करता है। अब यह JARVO 69 की टी शर्ट पहन के किसी भी मैच में घुस जाता है और प्लेयर की तरह रिएक्ट करता है। अब इसके पहले इसको स्टेडियम में आने पर बैन लगाया गया था, पर इस बार आईसीसी ने इसे लाइफ टाइम स्टेडियम में आने से बैन लगा दिया है। अब आपको बता दूं कि flyingbeast ने dhruv Rathee को रोस्ट करते हुए एक ट्वीट किया है और कहा है कि great power comes great responsibility, Israel has to stand up and destroy the terrorist. तो आपको पता ही होगा कि रिसेंटली dhruv Rathee का एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है, जिस वजह से उन्हें काफी ज्यादा हेट पड़ रही है। उसी वजह से flyingbeast ने ऐसा ट्वीट किया है। तो आपको पता ही होगा कि flyingbeast जब Desh ka dhoni कैंपेन करके साइकिल चला रहे थे, तभी उन्हें कुछ लोग कमेंट्स करके कह रहे थे कि साइकिल चलाकर क्या ही होने वाला है, क्या ही उखाड़ लोगे, उससे अच्छा गरीबों की मदद ही कर देते। तो अब flyingbeast ने उनका जवाब इतने दिनों बाद उनका Desh ka dhoni कैंपेन सक्सेस होने के बाद दिया है और कैसा दिया है आप वीडियो में ही देख लो।
कराने से क्या होगा, लाइक या फिर इससे देश का भला क्या होगा। एक तो बड़ा ही कॉमन सा comment आता है कि यार इससे क्या होगा, इससे अच्छा तो आप गरीबों में को खाना खिला देते।
हम्म, यही मैं दो comment यही लिखे थे कि एक तो ये लिखा हुआ था कि यार ये तो क्लाउड के लिए कर रहे हैं, दूसरा धोनी को या देश को क्या मिल जाएगा इससे।
क्लाउड के लिए, हाँ क्या फ़र्क पड़ेगा। तो यार ये comment ना बड़ा ही जेनरिक comment है। मैं कहूँ लक्ष्य तू अभी पॉडकास्ट क्यों कर रहा है, जो भी कैमरा वैमरा का खर्चा है इससे अच्छा गरीबों को चल बाहर खाना खिला देते हैं। तो ये तो किसी भी चीज़ के लिए आईपीएल क्यों करा रहे हो भाई, मतलब हज़ारों करोड़ रुपए तुम क्यों बहा रहे हो, इतना पानी लगता है उस समय महाराष्ट्र में बारिश नहीं होती, किसानों को दे दो।
गरीब
वर्ल्ड कप क्यों करा रहे हो अभी, या इतनी बड़ी बड़ी मूवी रिलीज़ होती है, पाँच पाँच सौ करोड़ का बजट है, क्यों बना रहे हो, गरीबों को दे दो, मतलब फिर सब काम। This comment is generic है, कहीं पे भी फिट इन हो सकता है।
किसी गरीब के हाथ गलत मोबाइल लगा हुआ है वही। <laughs>
नहीं फिर जो फिर जो ये comment कर रहे हैं तुम भी अपना वो डेटा पैक रिचार्ज मत कराओ यार, उससे भी तुम किसी गरीब को पार्ले जी का बिस्किट ही खिला दो, कुछ तो तुम्हें पुण्य मिलेगा।
हम्म।
तो this is comment is very generic, लेकिन ऐसा नहीं होता भाई।
तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आ गई है। आपको इस पर क्या लगता है हमें कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, चलता हूँ, धन्यवाद।